हेलो एवरीवन, तो गाइस आज मैं आपको बताऊंगा कि Blogger का जो डोमेन है उसको WordPress के ऊपर में कैसे Transfer करा सकते हो और WordPress के ऊपर में Transfer कराने से क्या क्या यहाँ पर बेनिफिट होने वाला है। पूरे स्टेप बाय स्टेप सिखाऊंगा कैसे WordPress के ऊपर में Transfer करा सकते हो विदाउट यहाँ पर किसी भी तरीके का ट्रैफिक लॉस नहीं होगा, कोई भी साइट में अफेक्शन नहीं होगा कि अगर आपका जैसे ही Transfer करोगे तो कई बार क्या होता है कि आपका साइट डाउन हो जाती है, तो वो सब चीज़ें कभी नहीं देखने के लिए मिलेगा। जिस स्टेप को मैं बताऊंगा उस स्टेप से Transfer करोगे तो कोई भी दिक्कत नहीं होगी। तो सबसे पहले करना क्या होगा, वेबसाइट का जैसे Transfer करते हो WordPress में तो सबसे पहले आपको जो भी Blogger का डेटा है उसको यहाँ पर बैकअप ले लेना है। उसके लिए करना क्या होगा, सेटिंग के ऑप्शन पर जाना है, नीचे चले आना है। नीचे आने के बाद देखोगे तो एक बैकअप का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर देखो बैकअप कंटेंट, इस पर क्लिक करना है और बैकअप ले लेना है। डाउनलोड का ऑप्शन पर क्लिक करना है, डाउनलोड हो जाएगा बैकअप, पूरे ही बैकअप। उसके बाद आपको यहाँ पर कोई भी चीज़ करना है, क्योंकि अगर बैकअप नहीं लोगे, कोई भी अगर छेड़छाड़ हो जाएगा, थोड़ा सा भी अगर मिस्टेक कर जाओगे तो आपका जितना भी पोस्ट है सारा का, और अगर ट्रैफिक वगैरह आ रही है तो वो भी लॉस हो जाएगा। तो वो सब चीज़ों से अगर बच के रहना है तो बैकअप लेकर रखना पड़ेगा। अगर आपका WordPress पर वेबसाइट शिफ्ट कराना चाहते हो तो आपको होस्टिंग की जरूरत पड़ेगी, जिसके लिए देखो मैंने एच पैनल लॉगिन कर रखा है। तो अगर आप होस्टिंग लोगे तो स्टार्टिंग में इस टाइप से दिखेगा। यहाँ पर मैंने एक ही वेबसाइट ऐड कर रखा है, लेकिन और भी मुझे ऐड करना है। उसके लिए क्या करना पड़ेगा, वेबसाइट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। इससे पहले कुछ कुछ और चीज़ें खोल कर रखना है। अगर आपने जहाँ से होस्टिंग लिया था, जहाँ से आपने डोमेन लिया था, उसको भी ओपन कर लेना है। ये रहा हमारा डोमेन का नाम Indian Express Today dot com. अब इसी को हमें WordPress के ऊपर में यहाँ पर कन्वर्ट करना है, Transfer करना है। किसी भी तरीके का ट्रैफिक लॉस नहीं होगा, किसी तरीके का दिक्कत नहीं होगा। तो सबसे पहले जहाँ से आपने डोमेन रजिस्टर्ड करवाया था उसको भी ओपन कर लेना है। तो हमने गोडैडी से ओपन करवाया था, यानी कि गोडैडी से रजिस्ट्रेशन करवाया था डोमेन। यहाँ पर चले आना है। अगर यहाँ पर आओगे तो सबसे पहले लॉगिन जरूर कर लेना। जब भी यहाँ पर आओगे तो लॉगिन करोगे, माई प्रोडक्ट के ऑप्शन पर चले आना है, यहाँ पर क्लिक करना है, माई प्रोडक्ट का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पर चले आना है। जो भी आपका डोमेन रजिस्ट्रेशन होगा वो लिस्ट आ जाएगा। मेरे केस में एक ही डोमेन रजिस्ट्रेशन है तो इस पर सबसे पहले क्लिक करनी है। हमारा प्लान बहुत सिंपल सा है। जैसे ही इस वेबसाइट को क्या करूंगा, सबसे पहले होस्टिंग के अंदर मैं कनेक्ट कर दूंगा। ये देखो यहाँ पर Indian Express Today dot com को होस्टिंग के अंदर मैं यहाँ पर कनेक्ट कर दूंगा। उसके बाद क्या करूंगा कि जो भी कंटेंट हमने बैकअप लिया है उसके बाद उसमें यहाँ पर अपलोड कर देंगे। लेकिन उससे पहले एक चीज़ का हमेशा ध्यान देना है कि जब भी यहाँ पर डालते उसका परमा लिंक जरूर सही से करें, क्योंकि परमा लिंक में देखोगे तो मंथ और डेट दोनों है, तो परमा लिंक को जब तक सही से नहीं करोगे तब भी WordPress पर जाएगी तो दिक्कत होगी। तो ये सब चीज़ें मैं आगे बताते रहूंगा कि कैसे इसको करना है। तो सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, मुझे डोमेन को कनेक्ट करना पड़ेगा। तो उसके लिए ऐड वेबसाइट पर क्लिक करना है और यहाँ देखो WordPress का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना है क्योंकि मुझे WordPress के साथ जाना है। अब यहाँ पर ये सब सारी चीज़ें हैं, इसको स्किप कर लेना है। अब हमें एक आईडी पासवर्ड क्रिएट करने की जरूरत पड़ेगी। तो आईडी के लिए एडमिन आईडी आपको यहाँ पर जरूरत पड़ेगा, तो मैं एडमिन आईडी डाल देता हूँ। तो हमारा ऊपर वाला जो यूजर नेम है वो अभी यूजर नेम है। उसके बाद यहाँ पासवर्ड मुझे क्रिएट करना है। पासवर्ड ध्यान देना है कि इसको पूरे लाइन को यहाँ पर ग्रीन चेक होना चाहिए, जैसे वन और टू यहाँ पर है, लेकिन वो अपर केस अभी ग्रीन चेक नहीं है, इसको भी कर लेता हूँ। एग्जाम्पल के लिए समझ लो, अगर आपका नाम जो भी है उसको जो फर्स्ट लेटर उसको कैपिटल में रहना चाहिए, उसके बाद स्मॉल में, और एट the rate और कोई भी नंबर डाल सकते हो जिसमें वन टू थ्री फाइव कुछ भी लगा सकते हो। इस टाइप से पासवर्ड बनाओगे तो हमेशा कंटिन्यू का बटन खुल जाएगा, नहीं तो नहीं खुलेगा। अब इस पर क्लिक करना है तो हमारा पासवर्ड तो बन चुका है, लेकिन इसको अभी हम सेव नहीं करेंगे।
यहाँ पर बता रहा है कि अगर आपका रिकमेंडेड कोई भी यहाँ पर किट वगैरह है तो उसको करना चाहते हो तो कर सकते हो, अदरवाइज स्किप भी कर सकते हो। तो मैं इसको भी डायरेक्ट कर ही देता हूँ क्योंकि इसको भी कर लूँगा तो यहाँ पर ऑटोमेटिक प्लगइन वगैरह इंस्टॉल हो जाएगा। के लिए पूछ रहा है तो थीम के लिए मैं इसको स्किप कर देता हूँ। उसके बाद ये ए आई वगैरह के लिए पूछ रहा है तो स्किप कर देना है, ये सब चीज़ों को यहाँ पर नहीं इनेबल करना है। उसके बाद यहाँ दिख रहा है बाई ये डोमेन, तो यहाँ पर मुझे डोमेन तो बाई नहीं करना क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी डोमेन है, तो यहाँ पर एग्जिस्टिंग डोमेन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर बोल रहा है कि डोमेन का नाम डालो, तो हमारे केस में यह है डोमेन का नाम जो पूरे यूआरएल के साथ डालना है आप लोगों को, तब आपको यहाँ पर जय समझ में आ जाएगा। अब जैसे डालोगे तो कंटिन्यू का ऑप्शन खुल जाएगा, इस पर आपको क्लिक करनी है। जैसे क्लिक करोगे तो इस टाइप से आपको डोमेन दिख जाएगा। अब यहाँ पर जहाँ से आपने डोमेन लिया है उसका नेम दिख जाएगा, प्रोवाइडर का नाम और एग्जिस्टिंग क्या है और रिक्वायरमेंट क्या है वो चीज़ यहाँ दिख जाएगी। अब आपको सबसे पहले करना क्या है, इसको ये जो भी नेम सर्वर इसको चेंज करना है, इससे चेंज करना है। अब कैसे करना है, इस पर क्लिक करना है चेंज के ऑप्शन पर, फिर से इस पर क्लिक करना है और देखो मैं इस पर कंटिन्यू कर देता हूँ। तो यहाँ पर एग्जाम्पल दिखा रहा है और इस टाइप से आपको चेंज करना पड़ेगा। तो चलिए इसको चेंज कर लेते हैं। तो इसके लिए नेम सर्वर में मुझे जाना पड़ेगा, गोडैडी जहाँ से हमने डोमेन लिया था तो गोडैडी में चले आना है और यहाँ डैशबोर्ड पर क्लिक करनी है। आप जो भी वेबसाइट सेलेक्ट करोगे इस टाइप से खुल जाएगा। इसमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले डोमेन नेम पर क्लिक करना पड़ेगा। उसके बाद ये रहा आपका डोमेन नेम जो यहाँ पर दिख रहा है, सेम ही डोमेन नेम होना चाहिए। और यहाँ पर देखो मैनेज डीएनएस का ऑप्शन पर आपको क्लिक करनी है। हमें सिर्फ नेम सर्वर को चेंज करना है, उसके लिए इस पर जाना है और नेम सर्वर का ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। मेरे पास दो ऑलरेडी पहले से नेम सर्वर डाला हुआ है, इसको हमें हटाना है। उसके बाद उसमें जो नया नेम सर्वर दिया हुआ है इसको डालना है। तो कैसे करना है वो मैं बताता हूँ। ऑप्शन पर आपको क्लिक करनी है, तो थोड़ा सा आपको वेट करना है, पुराना नेम सर्वर आपको मिल जाएगी। अब हमें यहाँ पर सेकेंड वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है, I will use my own name server, इस पर क्लिक करना है। अब फर्स्ट और सेकेंड नेम सर्वर कहाँ से मिलेगा, तो फर्स्ट नेम सर्वर ये रहा जो HOSTINGER की तरफ से दिया जाता है, इसको पेस्ट करना है फर्स्ट में और सेकंड वाले को सेकंड में करनी है। और सेकंड वाले को भी मैं कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पर मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ। तुरंत यहाँ देखो ट्रांसफ़र हो जाएगी, तुरंत ही जितने blogger का फाइल है सभी चीज़ यहाँ पर WordPress के अंदर में चले आएगा। मैं पूछ रहा है कि भाई थोड़ा देर के लिए आपका पब्लिक व्यू से जो भी वेबसाइट है डिसअपेयरिंग हो जाएगा, तो कोई बात नहीं, मैं कंटिन्यू कर देता हूँ क्योंकि मैंने ऑलरेडी बैकअप ले रखा है। हो चुका है, इन्हें प्रोग्रेस लिख लिखा है। अब देखो हमें करना क्या पड़ेगा, देखो यहाँ पर चेंज हो चुका है। मैं एक बार रिफ्रेश करके आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर ओल्ड ही नेम सर्वर दिखा रहा है, हमने जो नया डाला था नेम सर्वर यहाँ पर अपडेट हो चुका है। अब हमें करना क्या पड़ेगा, सबसे पहले यहाँ पर आना है, कंटिन्यू के ऑप्शन पर आपको क्लिक करनी है। अब यहाँ पर भी मुझे नेम सर्वर तो चेंज हो चुका है, अब ये इंस्टॉल भी हो रहा है। देखो थोड़ा सा बारह परसेंट हो गया, तो थोड़ा टाइम लगेगा WordPress को इंस्टॉल होने में, थोड़ा सा आपको वेट करनी है। दोनों एस एस एल सर्टिफिकेट वगैरह भी एक्टिवेटेड हो रहा है, तो इसके लिए भी कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है कि अलग से कोई एस एस एल सर्टिफिकेट भी देना पड़ेगा क्या, क्योंकि ऑटोमेटिक ये यहाँ पर इंस्टॉल कर देगा। ऑलराइट गाइस, तो 99% हो चुका है और थोड़ा सा वेट करना है। जो भी चीज़ यहाँ पर होती रहती है प्रीव्यू विंडो में दिखाएगा। तो यहाँ देखो क्या क्या हो रही है, अकाउंट शेयरिंग वगैरह हो रही है, तो सभी चीज़ आपको प्रीव्यू में दिखाते रहेगा कि क्या क्या आपका अकाउंट में हो रही है। तो देखो ईमेल के इन्फॉर्मेशन के लिए चला गया है, तो ये हमारा एस एस एल सर्टिफिकेट थोड़ा एक्टिवेटेड हो रहा है, तो थोड़ा टाइम लगेगी। जैसे ही आपका वो वाला जो यहाँ पर मैं बताया तो अकाउंट एक्टिवेटिंग हो जाएगा। अब आपको बोला जाएगा कि अकाउंट को कनेक्ट करो यहाँ पर डोमेन से, तो कनेक्ट डोमेन के ऑप्शन पर क्लिक करनी है। तो अब आपको एक्टिवेट करना है, अब इस पर क्लिक करना है। नेम सर्वर वगैरह तो ऑलरेडी आपने चेंज कर रखा है, तो डायरेक्ट कंटिन्यू कर देना है।
अब हम लोग फिनिश कर देते हैं। तो फिनिश करने के बाद अब देर में यहाँ पर आना शुरू हो जाएगा। अब हमें दो तरह का ऑप्शन मिल जाता है, एक एडमिन पैनल में डायरेक्ट हम जा सकते हैं या फिर डायरेक्ट यहाँ पर कंट्रोल पैनल को मैनेज कर सकते हैं। तो डायरेक्ट मैं एडमिन पैनल पर चले जाता हूँ, वहाँ पर हम देखेंगे कि और भी चीज़ें यहाँ पर आई है कि नहीं आई है। उसके बाद पोस्ट वगैरह को बैकअप लिए थे उसको यहाँ पर अपलोड करेंगे। ऑलराइट गाइस, तो हमारा एडमिन पैनल भी यहाँ पर देखोगे तो सेम डोमेन नेम से एक्टिवेटेड हो चुका है डब्ल्यू पी पैनल। और यहाँ पर देख सकते हो जितने भी हमने इंस्टॉल किया, जैसे साइट किट हमने इंस्टॉल किया था तो यहाँ पर हो चुका है। और पोस्ट में भी देखोगे तो पोस्ट कुछ नहीं दिखेगा क्योंकि पोस्ट जो हमने बैकअप लिया था उसको डालना पड़ेगा। यहाँ देखो एक पोस्ट दिखा रहा है और अगर मैं इस वेबसाइट को दिखाऊंगा, विजिट कराऊंगा तो आपको खुद पता चल जाएगा क्योंकि इस साइट में भी कुछ कंटेंट वगैरह है जो यहाँ पर बाय डिफॉल्ट दिखा रहा है, जो Blogger के अंदर में है। हमें पोस्ट जो भी बैकअप लिया था यहाँ पर डालना पड़ेगा। उसके लिए क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले जो भी यहाँ पर देखो सेटिंग करना है। सेटिंग में क्या करना है वो मैं बताता हूँ। सेटिंग के ऑप्शन पर क्लिक करना है, परमा लिंक के ऑप्शन पर क्लिक करना है, क्योंकि हमारा पोस्ट का जो प्लान था ना, पोस्ट के साथ यूआरएल था, उसके अंदर में डेट और मंथ दोनों था, तो इसीलिए हमें ये वाला ऑप्शन को सिलेक्ट करना है जिसमें देखो मंथ एंड डेट यहाँ पर लिखा हुआ, मंथ एंड नेम लिखा हुआ, इस पर क्लिक करना है। और यहाँ पर नीचे में आओगे और सेव चेंजेस के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है तो सेव हो जाएगा। अब हमें जितने भी फाइल ने बैकअप लिया था उसको यहाँ पर डालने की जरूरत आ गई है क्योंकि अभी पोस्ट में कोई भी पोस्ट नहीं दिख रहा है। उसके लिए करना क्या पड़ेगा, दो तरीके हैं। सबसे पहले एक प्लगइन के थ्रू भी कर सकते हो, अदरवाइज मैं फ्री तरीका बताता हूँ, कोई प्लगइन वगैरह कुछ भी की जरूरत नहीं है। इसके लिंक का जस्ट ऊपर में देखोगे तो टूल्स का ऑप्शन है, उसके बाद इंपोर्ट का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करना पड़ेगा। बाय डिफॉल्ट ये WordPress में सेटिंग होती है जिसमें Blogger से आप डायरेक्ट यहाँ WordPress के ऊपर में ट्रांसफर कर सकते हो, जितने भी फाइल उसको बैकअप यहाँ पर ले सकते हो। अब इंस्टॉल नाउ के ऑप्शन पर क्लिक करना है। Blogger के ऊपर में देखोगे आपको ऑप्शन मिल रहा है कि इंपोर्ट भी कर सकते हो, पोस्ट, कमेंट सभी चीज़ आ जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। बस आपको वेट करना है क्योंकि ये इंस्टॉल हो रही है, इंस्टॉल हो चुका है। अब रन इंपोर्टर के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है, थोड़ा सा आपको वेट करना पड़ेगा और जो भी मैंने बैकअप कराया था उसको ध्यान से यहाँ पर अपलोड करना है। कई बार यही चीज़ गलती कर देते हैं लोग तो थोड़ा सा दिक्कत हो जाता है, इसीलिए मैं सभी चीज़ को गाइड कर रहा हूँ। यहाँ से चूज फाइल करना है, यहाँ पर सेलेक्ट हो चुका है। देखो फ्लाई फाइल का नाम हमेशा डॉट एक्सएमएल जरूर होना चाहिए। उसके बाद देखोगे तो अपलोड फाइल एंड इंपोर्टर के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। इससे पूछा जाएगा कि यूजर नेम क्या है, तो मैं यूजर नेम ये बना देता हूँ, एक नया भी बना दे सकते हो। उसके बाद सबमिट के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर थोड़ा सा टाइम लगेगा। तो गाइस मेरे पास यहाँ पर लगभग दो मिनट का समय लगा है और यहाँ ऑल डन लिख दिया है और पूरे हमारा जितने भी यहाँ पर फाइल था Blogger के अंदर में बैकअप ले रखा था, कमेंट कमेंट के साथ सभी चीज़ यहाँ पर बैकअप हो चुका है। चलो मैं वो भी दिखा देता हूँ। जैसे बैकअप हो जाएगा तो इस तरीके से दिख जाएगा। अब आपको करना क्या पड़ेगा, पोस्ट के ऑप्शन पर मैं जाता हूँ, ऑल पोस्ट के ऑप्शन पर आपको क्लिक करके दिखा देता हूँ। तो गाइस देख सकते हो जितने भी यहाँ पर पोस्ट था सभी चीज़ देख चुका है। देखोगे तो यहाँ पर 47 था, यहाँ पर देख सकते हो मैं फिर से दिखा देता हूँ 47 टोटल था। और इसमें भी सेम देखोगे तो 48 है, एक यहाँ पर हेलो वर्ल्ड है, इसका काउंट नहीं करके इससे जितने भी Blogger का फाइल है वो ऑटोमेटिक WordPress के ऊपर में ला सकते हो, कोई दिक्कत नहीं होती। आसानी से मैंने आपको दिखाया कि 10 मिनट के अंदर में कैसे हो गया। अगर गोडैडी के अगर गोडैडी से अगर डोमेन ले रखा है तो ऑटोमेटिक हो जाएगी, ज़्यादा कोई ताम झाम करने की जरूरत नहीं होती है। हर एक फाइल को इसी तरीके से आप ला सकते हो। अब आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है, थीम वगैरह इंस्टॉल करो, कस्टमाइज करो और यहाँ डायरेक्ट लॉगिन करो। डब्ल्यू पी पैनल एडमिन जो आईडी पासवर्ड बनाया था उससे लॉगिन। Blogger के अंदर में कोई जानने की जरूरत नहीं है, Blogger के अंदर में कोई जानने की जरूरत नहीं है, क्योंकि वो ऑटोमेटिक कभी कभी यहाँ पर डाउन हो जाएगा। और जो भी वेबसाइट में थीम वगैरह इंस्टॉल करोगे, जैसे अगर जनरेट प्रेस वगैरह इंस्टॉल करोगे तो उससे वर्किंग करना स्टार्ट कर देगा। आई होप आप लोग को वीडियो पसंद है, वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक करो, चैनल पर नए चैनल सब्सक्राइब करो और इस तरह के वीडियोस देखना चाहते हो तो कमेंट में जरूर।